जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, ज़रूर बताइएगा। श्रावण का महीना हरियाली से जुड़े त्योहारों का होता है। इन्हीं में से एक होती है हरियाली अमावस्या और इस बार सौभाग्य से ये हरियाली अमावस्या सोमवार यानी कि somvati amavasya के रूप में भी मनाई जाएगी। जब दो चीज़ों का आपस में संगम होता है तो ये हमारे ऊपर कहीं ना कहीं देवी देवताओं का आशीर्वाद होता है। ऐसा कहा जाता है कि हरियाली अमावस्या का बहुत खास महत्व है। इस पर्व की मान्यता पौराणिक कथाओं से जुड़ी है। जब ऋषि मुनि पर्यावरण संरक्षण और प्रकृति को ईश्वर की तरह पूजते थे, इस दिन पेड़ पौधे लगाना बहुत शुभ माना जाता था। हाँ, ये मानती हूँ कि आज के युग में, आज के समय में ये सब परंपराएं, ये सारी चीज़ें बेमानी हो गई हैं। लोगों ने इन चीज़ों को मानना छोड़ दिया है और प्रकृति इसका क्या विनाश दिखा रही है, दिखता तो है, लेकिन फिर ये कहा जाता है कि हे प्रभु, पता नहीं क्या हो रहा है, ये सब ऐसा क्यों हो रहा है। ऋषि मुनि आपको बता कर गए हैं कि अगर ये नहीं करेंगे तो समस्याओं की उत्पत्ति होगी ही होगी। चलिए, आज के दिन पेड़ पौधे लगाना अति शुभ माना जाता है। साथ ही में आज के दिन पितृदोष से मुक्ति के लिए भी बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। इस साल हरियाली अमावस्या सोमवार को पड़ रही है और इस दिन सर्वार्थ और सिद्धि योग बन रहा है। इस दिन शुभ योग में पूजा करना अति शुभ माना जाता है। किसानों के लिए ये दिन खास महत्व रखता है। इतनी फसल रोज़ खराब हो रही है, अधिक वर्षाओं के कारण हमारी प्रकृति हमें कहीं ना कहीं कष्ट दे ही रही है। तो ऐसे में हरियाली अमावस्या पे कुछ उपाय करके अपने जीवन को सुख और समृद्धि से भरने के लिए भोलेनाथ से वरदान प्राप्त करते हैं। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक अगर आज के दिन भगवान शिव को आक या मदार का फूल चढ़ाया जाता है तो वो बहुत ही शुभ माना जाता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार हरियाली अमावस्या के अवसर पर पीपल के पेड़ की पूजा करना बहुत शुभ माना जाता है। इस दिन पीपल के पेड़ों का रोपण करना बहुत शुभ माना जाता है और इस बार तो वैसे भी अधिक मास है, इसीलिए इस बार हरि और हर दोनों का मिलन है, तो पीपल का पौधा अगर हम रोपण करते हैं तो भोलेनाथ के साथ साथ विष्णु जी का भी आशीर्वाद हमें प्राप्त होता है। इस दिन मछलियों को, चींटियों को खाना खिलाना शुभ माना जाता है। अब उनका जो खाना है आप वही तो उन्हें खिलाएंगे। तो आज के दिन आटे की गोलियां, सूखे आटे के अंदर चीनी या भूरा मिलाकर चींटियों को खिलाना अति शुभ माना जाता है। अच्छे विवाह और जीवन में प्रेम संबंधों को ठीक करने के लिए आज के दिन भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा की जाती है। हनुमान जी के मंदिर में जाकर अगर आज के दिन आप हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे, सिंदूर और चमेली उन्हें अर्पित करेंगे, तो ऐसा करने से आपकी परेशानियां, आपके दुख दूर होंगे। धन और वैभव के लिए आज के दिन माता लक्ष्मी को खुश करने के लिए, प्रसन्न करने के लिए हमें ईशान कोण में घी का दीपक प्रज्वलित करना चाहिए। हरियाली अमावस्या पर वृक्षारोपण बहुत शुभ होता है। पितृदोष इससे तुरंत समाप्त हो जाता है। इस दोष की समाप्ति के लिए आज के दिन पौधे लगाना अति शुभ माना गया है। यदि आप भी अपने जीवन में तरक्की चाहते हैं तो आज के दिन आप अपनी राशि अनुसार ये पौधे ज़रूर लगा लीजिए। अगर आपकी मेष राशि है तो आपको अशोक का पौधा ज़रूर लगाना चाहिए। अगर आपकी वृष राशि है तो आपको आज के दिन नाग केसर का पौधा लगाना चाहिए। अगर आपकी मिथुन राशि है तो आज के दिन आपको बेल का पौधा लगाना चाहिए। अगर आपकी कर्क राशि है तो आपको पीपल का पौधा ज़रूर लगाना चाहिए। अगर आपकी सिंह राशि है तो आपको कनेर का पौधा ज़रूर लगाना चाहिए। अगर आपकी कन्या राशि है तो आपको आज के दिन नीम का पेड़ ज़रूर लगाना चाहिए, पौधा ज़रूर लगाना चाहिए। आपकी तुला राशि है तो आपको भी नाग केसर का पौधा लगाना चाहिए। आपकी वृश्चिक राशि है तो आपको नीम का पौधा लगाना चाहिए। अगर आपकी वृश्चिक राशि है तो आपको आज के दिन अशोक का पौधा लगाना चाहिए। अगर आपकी धनु राशि है तो आपको कनेर का पौधा लगाना चाहिए। अगर आपकी मकर राशि है तो आपको शमी का पौधा लगाना चाहिए। अगर आपकी कुंभ राशि है तो आपको केले का पौधा लगाना चाहिए। और अगर आपकी मीन राशि है तो आपको बरगद का पौधा लगाना चाहिए। छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जीवन में, अगर हम इन्हें मानते हैं, जानते हैं, तो ये हमारे जीवन में सुख समृद्धि देने का कार्य करती हैं। आरोग्य की प्राप्ति के लिए आपको ब्रह्मी, पलाश, अर्जुन, आंवला, सूरजमुखी या तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। सौभाग्य प्राप्ति हेतु आपको अशोक, अर्जुन, नारियल, वट का वृक्ष लगाना चाहिए। संतान प्राप्ति के लिए आपको पीपल, नीम, बिल्व, नागकेसर, गुड़हल, अश्वगंधा का पौधा लगाना चाहिए।
समृद्धि प्राप्त करने के लिए आपको आंकड़ा, शंखपुष्पी, पलाश, ब्रह्मी, तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। सुख प्राप्ति के लिए नीम, कदम, घनी छायादार वृक्ष लगाने चाहिए जो आगे जाकर बहुत विशाल हो जाए। प्रेम की प्राप्ति के लिए, अपने प्रेम संबंधों को अच्छे करने के लिए आपको परिजात, रात रानी, मोगरा, गुलाब का पौधा लगाना चाहिए। छोटी छोटी चीज़ें हैं, करके देखिए, आपको इससे जीवन में बहुत फ़ायदा मिलेगा। मिलेगा तो आप मुझे ज़रूर बताएंगे। मैं फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेके। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूँ जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊँगी, तब तक के लिए राधे कृष्णा।
सारथी मां त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।